हलो दोस्तों नमस्कार आज मैं आपको ऐसी पांच दिमागे पजल बताने वाली हो कि जिनके जवा आपको दस सेकंद से पहले देने हैं तो चलिए शुरू करते हैं पजल नमबर वन एक मुसाफिर रामपुर जाने वाला रास्ता भटक जाता है उसे समझ नहीं आता है कि रामपुर जाने वाला रास्ता किधर है तो उसी समय रास्ते से एक आदमी गुजर रहा था तो मुसाफिर उस आदमी को अपने पास बुलाता है और कहता है कि मैं रामपुर जाने वाला रास्ता भूल गया हूँ क्या आप मुझे रामपुर जाने वाले रास्ते का पता बता सकते हो तो आदमी कहता है कि सिर्फ एक शर्त पर बता सकता हूँ अगर तुमने मेरे किस सवाल का सही जवाब दिया तो आदमी उस मुसाफिर को एक पिच्चर दिखाता है और कहता है कि बताओ इन 6 बलून में से वह कौन सी 3 बलून है जिसे फोड़ने पर इसकोर 20 हो जाए तो दोस्तों क्या आप उस मुसाफिर की मदद कर सकते हो क्या 3 बलून फोड़के 20 इसकोर बनाने में तो चलिए आपका स समय शुरू होता है अब तो चलिए दोस्तों इसका जवाब देखते हैं इसका एंसर तो बहुत ही इजी था आप पहले 8 नमबर वाले बलून को फोड़ोंगे उसके बाद 5 नमबर वाले बलून को फोड़ोंगे और लास्ट में 7 नमबर वाले बलून को फोड़ोंगे तो तीनों बलून के नमबर को फोड़ने पर 20 सकोर बन जाएंगा तो क्या आपने भी यही जवाब सोचा था तो बहुत बढ़िया पज़र नमबर टू दोस्तों इस पिचर को ध्यान से देखिए और हमें बताईए कि यह मर्डर है या फिर सूसाइड तो भई दोस्तों पिचर को जर ध्यान से देखिए और अपना जवाब कमेंड कीजिए तो देखते हैं भई कि आपका दीमा कितना तेज सोचता है तो दोस्तों आया क्या आपको इसका जवाब कि यह मर्डर है या सूसाइड तो चलिए इसका जवाब देखते हैं दोस्तों यह एक सूसाइड है क्यूंकि लाश बिल्कुल दर्वाजे के पास है क्यूंकि अगर ये मर्डर होता तो खूनी इस दर्वाजे से कैसे बाहर गया दर्वाजा तो खुली नहीं सकता ना क्यूंकि यह लाश दर्वाजे के पास है इसका मतलब यह सूसाइड है पजल नमबर थ्री दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर एक पीचर आई है तो आपको बताना है कि यह किस मोबाइल गेम का नाम है तो भई दोस्तों पीचर को जरध्यान से देखिए तो चलिए आपका स समय शुरू होता है अब तो दोस्तों पता चला क्या आपको कि यह किस मोबाइल गेम का नाम है नहीं पता अरे यार यह तो टेमपल रन गेम है दोस्तों मंदिर को हम इंगलीश में टेमपल कहते है न और लड़का दोड़ रहा है याने रन तो दोनों मिला कर हो गया न टेमपल रन पहली नमबर फोर ऐसी कौन सी सबजी है जिसमें जिला भाषा और देश तीनों के नाम आते हैं तो भई दोस्तों जरा सोचो सोचो और दस सेकंड से पहले अपना जवाब कमेंड करो तो चलिए दोस्तों इसका जवाब देखते हैं वहर सबजी है भिंडी दोस्तों भिंडी का लास्ट आय हटा देने पर भिंड बन जाता है जो मद्द प्रदेश का एक जिला है और भिंडी का B हटा देने पर हिंदी बन जाता है जो एक भाशा का नाम है और भिंडी का शुरू का B और लास्ट का I हटा देने पर हिंद बन जाता है जो हमारे हिंदुस्तान देश का नाम है तो भई दोस्तों आप में से कितने लोगों ने इन सभी पजल के जवाब 10 सेकन से पहले दिये थे तो वह मुझे कमेड करके जरूर बताईएगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियों में